आगरा के पारस अस्पताल के संचालत का हुआ भाड़ना फोर्ड पांच मिनट तक मरीजों की जान बूच का रोकी गई थी आक्सीजन की सप्लाई 22 मरीजों की चौली गई थी जान रामपूर पहुचे भाजपा के प्रदेश अद्यक्षिय स्वातंतर देव सिंग कोरोना से मरने वालों के परिजनों सिक्की मुलाकात मौके पर अन्यनेता भी रहे मौजू लखनओ के चावनी अस्पताल में पीपीप की मौजूल पर प्रसफ सुविधा की तैयारी वैरी बोर्ड ने पास किया प्रस्ता पुलिस आधुनिकी करण पर सीम योग्यादे तेनाद का जोर बोले दोगु निकी जो आई पुलिस ट्रेंडिंग स्कूलों की शम्ता प्राइबरेली के कोविड अस्पताल में कम्प्यूटर आपरेटर की रूप में तरात यूवती के साथ दुशकर्म का प्रयास पुलिस मामने की जाच में जुटी बलरामपुर में स्कूल में करिंट लगने से दो बच्चों की मौथ हाई टेंशन लाइन की चौप एट में आने से हुआ हाथसा सुल्तानपुर में रेलवे ट्रैक के पास मिला डिग्री कॉलेज के लिपिक कश्यम हत्या है या हाथसा इस बात का नहीं हो पा रहा है राजवाश लखनव के होटल में डकैती की बना रहे थे योज नौ पच्चुस हजार के इनामिया प्रादी को स्टी एफ ने दबोचा जॉन पुर्बे पेट्रोल पंप इंडकैती के मामले में था आरोपी बहराईच में शराब के नशे में भतीजे ने चाचा का दराती से गला काट करकी हत्या पुलिस ने आरोपी को किया गिरफतार यादा याद व्यवस्ता सुधारने के लिए यूपी सरकार का बड़ा कदम अब सभी जिलों में इंटीग्रेटेड ट्राफिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू शराब माफिया उपर नकेल के लिए यूपी पुलिस ने कसी कमर अब संयुक्त टीम बना कर होगी चापे मारी सबसंस तापक मुलायम सिंग यादव ने लगवाई कुरुना वैक्सीन वेटे अकिलेश यादव ने कहा था बीजेपी का ठीका सीम योग यादव तेनाथ ने कहा कोरुना के खिलाफ लड़ाई बेपीम नरिंद्र मोदी ने देश को किया मजबूत यूपी संस्कर्ट सिक्षा परिश्वत के आठवी से बारवी तक के विद्यार्थियों को बड़ी राहत सभी विद्यार्थी होंगे प्रोननत शाजहापूर में आर्थिक तंगी से परिशान दवा कारुबारी ने पतनी वा दो बच्चों समेथ दी जान घर में फंदे से लटकते मिले शौप मुझफर नगर में कचहरी की दिवारों पर चस्पा होता है हाथ से लिखा गया अकबार आमजन की आवाज बने संपादक राजकिया हाई स्कूलों के सिक्षकों का दो महिने से नहीं मिल रहा वेतन सिक्षक संग ने उठाई आवाज यूपी पीएससी कि में कामकाज ने पकड़ी रफ्तार अब विभिन भरतियों में च्वैनेतों कोशीगर मिले की नियुक थी कानपोर डाग घर में सामने आया फर्जी वाड़ा सहायक पोस्माटर डाग सहायक और ट्रेजरार हुए निलंबित बिहार से फरार हो गया यूपी का शातर चोर घटना से पुलिस की विवस्ता पर उठे सवार रेलवे पी डेवलुडी और बैंक में नौकरी के नाम पर की गई ठगी लखनों में पंद्रा बेरोजगारों से डेर करडों रुपे की ठगी यूपी में दो हजार आट सो तीस किलो मेटर लंबी सतावन सड़के प्रमुक जिला मार्क घोशित अब साथ मीटर होगी इनकी चोरा जहरीली शराब बेशने वालों के विरुद्ध कसेगा कानूने शिकंजा कोर्ट से दिलाई जाएगी कठोरतम सजा लखनों में पुलिस और बदमाशों के बीच मुद्भेड नौ बदमाश की रफतार डकैतीम की वारदाथ में वान्चित थे अभियुक्त दोसो से अधिक बूतों पर फिर होगा पंचाएच चुनाओ पचास हजार मतदाता डालेंगे वोट अफ सरुकी कमी यूपी की जेलों में सुरक्षा विवस्था में बड़ा रोडा सत्रा जेलों में तैनात नहीं आधिक शोक बल्रामपूर में चलती कार में तमंचा लहराना पड़ा भारी इंटरनेट पर वीडियो हुआ वाईरल यूपी में शराव का अवैद कारुबार रोकने का एहम निर्ने डियम ने जौरी किया मितायल अलकोहल विक्री का लाइसेंस लखनाओ मिधारा 144 लागो अब 6 जुलाई तक जुलूस वस सभा पर पूरी तरह से रोक ब्लैक फंगर्स के लिए M4 टेरिसिन B आने की गती में हो रहा सुधार लोगों को राहत मिलना हो रही है शुरू काशी वे अल्लोक हुई आस्ता कोविद गाइडलाइन के बीच बाबा दर्बार में दर्शन पूजन शुरू चनौली में इत भटे पर काम करने वाले मजदूर की फावरे सिनिर्मम हत्या आरोपी मौके से हुआ गिरफतार वारण असी में ग्राम प्रधान के तीन ग्राम पंचाएट सदस्य के दोसो साथ सीटो पर बारा जून को होगा मतदान जाँच के बाद बदले गए डियाजी ओ लखनो अस्पिताल के कुमांडेंट करनल समीर को मिली कमार आयोध्या में आधी तूफान से हुई भारी तबाही तीन की मौत आधा दर्जन हुए घायल सीम योग्या अधितिनाथ ने कहा भविश्य की चिनोतियों के अनुरूप नए विशे शामिल करे विश्य विद्याले सीतापुर में कार्ब में अचानक लगी आग बाल बल बचा चालक हादसे में नहीं हुआ किसी को भारी नुकसान लखनव के काला कारल कॉलोनी में नगर निगम किनने नाले पर बने गोदाम और अवैद निर्मान को ड़ाया देश में कोरोना वाइरिस के तीसरे लहर के लिए कॉंग्रेस ने शुरू किया सेवा सत्याग रह अभियान सोनबद्र के घोरावल ब्लॉक में पूर प्रदान वा सचिव समिच्च और परकसाशक अंजा आरोपियों पर प्राथमी की जौंच दर्ज कराने की कवायद हुई तेज्ट वारण असी में ठारा साल से कम उब्रवालों की शुरू होगी रेंडम सैंपिलिंग तीसरी लहर को लेकर अलर्ट में है चिकित्सा चन्दौली जिला अस्पिताल में मंत्री की पहल पर लगेगा दो सो एन पिल का ऑक्सीजन प्लांट ये ऑक्सीजन प्लांट फ्रांस निर्मित और उचिस्तरी गुर्णवक्ता पराधारित जौनपुर में पच्चिस-पच्चिस हजार के आरोपी गिरफतार स्टीफ और पॉलिस की सही उक्त कारेवाही में मिली सफल था बलिया जिलिवे शादी समारों में फोटो खिशने पर युवक्ती की हत्या मामले में एक आरोपी हुआ गिरफतार वारण असी के कभी नगर में देहवे अपार मामले में पाच महिलाओं समें दो युवकों को पॉलिस ने किया गिरफतार इंकम टेक्स की नोटिस से उड़े गरीब के होश बावन करोड रुपे का खातिम में गुप चुप हुआ लेंदे वारण असी में करसडा नहीं अब रमना में बनेगा कच्चरे से बिजली का प्लांट एंटीपी सीट को दी गई अध्यन की जिम्मेदारी गोरकपुर में दो परिवारों के बच्चों ने खेल खेल भी किया खुदाल से जान लेवा हमला हमले में एक मासूम की मौत गोरकपुर में रिजी लाइन में ठीक कर रहा था फॉल्ट करेंट आया तो चली गई जाना प्रियाग राज में गायब युवक की टोंस नदी पूल पर मिली बाइक को खून के निशान से हत्या ग्या शंका नदी में हो रही तलाश प्रियाग राज में सिरोही पुल पर गो तसकर वा पुलिस के बीच मुद्बेड तसकर को लगी गोली पुलिस ने तसकर को अस्पताल में कराया भड़ती अटेवा की मांग कोरोना संक्रमित मृत सिक्षकों कर्मियों की नई पैंशन के वेतन का हिस्सा वापस कर सरकार सिक्षकों कर्मियों ने एरिय की साथ डिये बहाली के इठाई आवाज अटेवा को मिला सहयोग 55 के महीने भर बाद दुश्मनी में बवाल प्रतापगड में धावा संचौलक ने साथियों संग दपती पर किया हमला प्रियाग राज में गाउं में चलेगी आजीविका एक्स्प्रेस दस ब्लोगों में एक-एक महिलाओं को दिया जॉएगा ईरिक्षा प्रियाग राज में सवालाग श्रमिको वचववन हजार स्ट्रीट वेंडरों को मिले का भत्ता श्रम विभाग में साशन को भेज़ अब ब्योरा एसारान अस्पिताल में महिला के साथ बचसलू की नाराज जुनियर डॉक्टरों ने प्रयाग राज में किया विरोध प्रदर्शन कोरोना पीडिक परिवारों को अनुगरे धनराशी का भुकतान करें बेसिक शिक्षादिकारी परिशत सच्चिव ने जारी किया आदेश सडक चोड़ी करंड में पाठ दिया गया नाला प्रयाग राज के पन्ना लाल रोड पर बारिश में जल भराव का है खत्रा मुजफर नगर समित पश्चिमी यूपी के आस्मान से गुज़रा अंतर राश्ट्री अंतरिक्ष स्टेशन लोगों ने देखा अद्बुद नजारा सुभार्ती वीवी की ट्रोस्टी डॉक्टर मुक्ती भटनागर का नेदन कोरोना संक्रमण के बाद डियाइस्ती बिमारी सिथी पीड़ित राइबर इली में साइकल सवार बुज़र्ग को ट्रक में पीछे समारी टककर मौके पर हुई बुज़र्ग की मौत अलीगर में लोदत आने का महलाओ समेथ दर्जनों लोगों ने किया घेरा प्रदर्शनकारी महला हुई बेहोश कुशी नगर में पती ने भरी पंचायत के सामने पत्नी को जड़ा थपर्द घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से हुआ वाइरल जालोन में पुलिस अभी रक्षा में अभ्यूक्त पुलिस को चक्मा दे कर हुआ फरार अरोपी अरोपी पर जमीनी विवाद में किया गया था चालान राइबरेली में महिला करम चारी से किया गया दुशकर्म का प्रयास आरोपी जेल कोच फैक्टरी के हुस्पिटल में आउट्सोर्सिंग के तहत है तैनाथ कुशिनगर में भूमे विवाद में हुई हत्या मामले में ग्रामीड और पुलिस के बीच चले इत पत्थर डियम और एस्पि ने मौके पर पहुँच कर ग्रामीडों को कारेवाही कदिया स्वाशन हर्दोई में पेड से फांसी पर लटका मिला युवक का शब ग्रामीडों की सूच्टा पर मौके पर पहुचे पुलिस आगे की कारेवाही में जुटी आपसी रंजिश में दबंगों ने युवक कुमारी गोली कमर के नीचे गोली लगने से युवक पुली तरह से हुआ घायल मुख्या रोपी को ग्रामीडों ने पकड़ कर पुलिस को सौपा लखनों में दूर दरास गाओं के कोविड मरीजों के लिए स्थानिय च्छात्रों के समूख के अनूठी पहल आक्सी मीटर वा डिजिटल धर्मा मीटर कोरोना मरीजों खुदिला रहे सुविदा राज़्दानी के गोसाई गंजसित मीशा गाओं में कैम्प लगा कर किया गया टीका करण इस दोरान गाओं की महिलाओं से लेकर पुरुषों तक में बढ़ चड़ कर लिया भाग सुल्तानपूर में सरकारी करम 44 से 30 लाग फिरोती मांगने का संसरी खेज मामला आया सामने पीड़ित की तहरीर पर पुलिस ने दो आरोपियों कुक किया गिरफतार शराब माफिया अनिल चौधरी के द्वारा कबजा आई गई जमीन को प्रसाशन ने कराया कबजा मुक्त बीते दिनों अलीगर शराब कांट में मुक्त आरोपी था शामिल प्रॉपर्टी विवाद में दो पक्षों में जम कर चले लाथी डंडी एक पक्ष का दूसरे पक्ष पर फाइरिंग करने का आरोप गुरकपुर में प्रेमी ने विवाहिता प्रेमिका की चाकूँ से गोध करकी हत्या आरोपी को पुलिस ने किया गिरफतार और इसी के साथ यूपी पे चत्तर में फिलाल इतना ही देश दुनिया की बाके की तमाम खबरों के लिए बने रही है प्राइम टीवी के साथ नमस्कार